सो हे गाईज स्वागत करता हूँ आप सब का फिर से एक नए वीडियो पर तो गाईज आप भी वीडियो बनाना चाहते हो व्लॉग वीडियो और आपको भी ब्लॉगिंग करने में होड़ी यह दिक्कत तो चलिए इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि कैसे बाड़ी गल्ती आप कर रहे हो आपको ऐसे नहीं वीडियो बनाना है आपको अगर ब्लॉगिंग करनी है तो उसका एक सही तरीका है जो कि बड़े-बड़े यूट्यूबर करते हैं ब्लॉगर करते हैं जैसे सौरब जोसी ब्लॉग हो गया है मनोज दे हो बहुत सारे जो ब दस पंद्रह गयार वाला भी मोवाइल है तो उसका जो होगा यह रियर कैमरा वह एकदम बढ़िया होगा उससे क्वालिटी एकदम जबर ज़स्त आएगी तो आपको इसी से वीडियो बनाना है अब आप सोचो को कि इससे कैसे वीडियो बनाएंगे सेलफी से तो आसान होता वाइड एंगल दिया है तो वह मतलब कैमरा फीचर एक है वाइड एंगल को आप आउन कर लिजे उससे क्या होगा कि जो अगल बगल का एडिया है ना वह ज्यादा केप्चर करेगा ऐसे देखिए इसमें वाइड एंगल को नहीं दिया है बाकि हम बनाते है आइपोन से तो उसमें काफी बढ़िया दिया है और सैमसंग का भी जो फोन होता है वाइड एंगल वाला उससे आप सूट करोगे तो काफी अच्छा आपको रेजल्ट देखने को दिलेगा तो आपको ऐसे कर लेना है और बोलना है कैसो आप सब उमीद करता हूं आप सब अच्छे होंगे और ऐसे डारेक्ट अकर आपको सामने का फेस दिखाना है तो वह कैसे दिखाऊगे तो आपको ऐसे करके डारेक्ट ऐसे करना है ठीक है तो जब ऐसे आप करोगे तो इधर का भी आ जाएगा और एक सेकंड में इधर का आ जाएगा देखना हो तो मैं आपको यह वीडियो करक और इनसे मतलब जो भी आप डारेक्शन देना चाहते हो ऐसे करके दे सकते हो तो गाईज उम्मीद करता हूँ कि आपको वीडियो अच्छी लगी होगी और व्लॉगिंग करने का आपका एक्सपिरियंस जरूर चेंज होगा तो वीडियो चला लगा तो लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करेगा मिलते हैं नेक्स वीडियो में तब तक के लिए बावा ज क्याहिन वन्ने मात्रम लव यू